व्यापम में एक करोड़ युवाओं के भविष्य को बर्बाद किया जाता है। चालीस लोगों की हत्या हो जाती है, MBBS की सीट बिक जाती है और पटवारी बनने के लिए 15 लाख रुपए की रिश्वत देनी पड़ती है। मगर ये लोग वहाँ नहीं रुकते। बीजेपी के लेबोरेटरी में 18 साल में 18,000 किसानों ने आत्महत्या की है। हर रोज 3 किसान बीजेपी के लेबोरेटरी में आत्महत्या कर डालते हैं। बीजेपी के लेबोरेटरी में आदिवासी जिला है, बीजेपी के नेता आदिवासियों के ऊपर पेशाब करते हैं। कुछ दिन पहले मैंने kamalnath जी से कहा, kamalnath जी, kamalnath जी आपकी एज क्या है, आयु क्या है आपकी? हाँ, बहत्तर, बहत्तर साल की एज है। आप देखिए, कांग्रेस के नेता हैं, कभी जीप पे चढ़ जाएँगे, कभी भारत जोड़ो यात्रा पे निकल जाएँगे। कुछ दिन पहले भीड़ के बीच में घुस गए, थोड़ी सी चोट लग, चोट लग गई, घुटने में चोट लग गई। मैंने पहला सवाल इनसे पूछा, kamalnath जी आपने एक्सरे करवाया, एमआरआई आपने करवाया? कहते हां मैंने करवाया। क्या हुआ? नहीं, हड्डी, हड्डी नहीं टूटी थी, लिगामेंट में थोड़ी चोट लगी। वही बात मैं कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं caste census, जाति जनगणना एक्सरे है। आदिवासी वर्ग को चोट लग रही है, obc वर्ग को चोट लग रही है, दलित वर्ग को चोट लग रही है, चलो पता लगा लेते हैं, एक्सरे कर लेते हैं, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, साफ हो जाएगा पूरा। अब मैं नरेंद्र मोदी को चैलेंज दिया, मोदी जी आप प्रधानमंत्री हो, देश का एक्सरे करा दो। कांग्रेस पार्टी ने जाति जनगणना की थी, उसका जो डेटा है मध्यप्रदेश की जनता के सामने, obc युवाओं के सामने रख दो। कभी मध्य, कभी नरेंद्र मोदी जी पाकिस्तान की बात करेंगे, कभी अफगानिस्तान की बात करेंगे, कभी साउथ इंडिया की बात करेंगे।
क्या मतलब इधर ध्यान करवाएंगे, उधर दिखवाएंगे, ऊपर दिखवाएंगे, नीचे दिखवाएंगे। अरे नरेंद्र मोदी जी, caste census है, जाति जनगणना, उसके बारे में अपने भाषण में बोल दीजिए।
मध्य प्रदेश चुनाव के ऐलान के साथ ही राहुल गांधी अब एक्टिव हो गए हैं। shahdo में आज राहुल गांधी ने चुनावी सभा को संबोधित किया और शिवराज सरकार और बीजेपी पर जमकर हमला बोला। इस दौरान कांग्रेस नेता और पूर्व मुख्यमंत्री kamalnath ने भी shivraj singh chouhan पर जमकर निशाना साधा और ये दावा किया कि 35 दिन बाद शिवराज सरकार की विदाई तय है। राहुल ने सभा में कहा कि जातिवार गणना पर छत्तीसगढ़, कर्नाटक और राजस्थान में कांग्रेस की सरकारों ने काम शुरू कर दिया है। हम केंद्र सरकार को भी इससे भागने नहीं देंगे। हम इसके लिए उसको मजबूर कर देंगे, क्योंकि हम आदिवासी, दलित और obc को हिंदुस्तान की हिस्सेदारी देना चाहते हैं। अगर मध्य प्रदेश में हमारी सरकार आएगी तो यहाँ भी पहला काम जातिवार गणना का ही होगा। बता दें, मध्य प्रदेश में यह उनकी दूसरी चुनावी सभा थी। इसके पहले 30 सितंबर को वह शाजापुर जिले के कालापीपल में सभा कर चुके हैं। राहुल गांधी ने प्रदेश की भाजपा सरकार को घेरते हुए कहा कि लालकृष्ण आडवाणी ने अपनी किताब में लिखा था कि आरएसएस और भाजपा की सच्ची प्रयोगशाला गुजरात नहीं, मध्य प्रदेश बनेगा। इस मध्य प्रदेश में भाजपा नेता आदिवासियों के ऊपर पेशाब करते हैं। यहाँ की भाजपा की प्रयोगशाला में मृत लोगों का इलाज किया जाता है। श्री महाकाल महालोक में शिवजी से चोरी की जाती है। बच्चों के स्कूल यूनिफॉर्म, उनके मिड डे मील का पैसा चोरी किया जाता है। पटवारी बनने के लिए 15 लाख रुपए रिश्वत देनी पड़ती है। कांग्रेस की विंध्य इलाके में यह पहली बड़ी रैली है जिसमें राष्ट्रीय नेता शामिल हो रहे हैं। चूंकि मध्य प्रदेश में आचार संहिता लग चुकी है, इसलिए राहुल गांधी की इस रैली का खर्च पार्टी के चुनाव खर्च में शामिल किया जाएगा। विंध्य इलाके में राहुल गांधी की रैली को इसलिए भी महत्वपूर्ण माना जा रहा है क्योंकि 2018 के चुनाव में यहां की 30 में से 24 सीटें बीजेपी के खाते में चली गई थी। विंध्य इलाके में ब्राह्मण, obc वर्ग के पटेल और आदिवासी वर्ग के मतदाताओं की संख्या सर्वाधिक है। कहा जा रहा है कि राहुल गांधी अपनी विश्व चुनावी रैली में जातीय गणना का कार्ड भी चलेंगे।